Bollywood जितनी हसीन है, अंदर से उतनी ही बदनाम। Bollywood में Casting Couch एक काला सच है, जो नए टैलेंट को बदनामी के रास्ते ले जाता है। Casting Couch का सच कुछ लोग दबी जुबान में मानते हैं, वहीं कुछ लोग झुठला भी देते हैं, लेकिन कुछ लोग इसे खुलेआम स्वीकार भी करते हैं। ऐसे में कई स्टार्स इससे प्रभावित भी हुए, जो आज Bollywood में जाना माना नाम है। तो आइए जानते हैं एक्ट्रेस फातिमा के बारे में। नमस्कार, मैं महावीर और आप देख रहे हैं Bollywood Calendar डॉट कॉम। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हाल ही में फातिमा का 11 जनवरी को जन्मदिन था। वो सालों से इंडस्ट्री में काम कर रही हैं। फिल्म दंगल से उन्हें काफी पॉपुलैरिटी मिली और साथ ही उनकी एक्टिंग को भी सराहा जाने लगा। लेकिन क्या आपको पता है, फातिमा बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट फिल्मों में नजर आ चुकी हैं, लेकिन फिल्मों में काम करना उनके लिए इतना आसान नहीं था। एक बार फातिमा ने यह भी बताया था कि यहाँ उनसे काम के बदले यौन संबंध की डिमांड रखी गई थी। दरअसल कुछ समय पहले फातिमा ने अपने एक इंटरव्यू में बताया था कि यहाँ उन्हें Casting Couch का सामना करना पड़ा था। वह बताती हैं कि वह उन स्थितियों में रही हैं जिन स्थितियों में लोगों ने कहा कि यहाँ काम करने का एक ही जरिया है और वह है यौन संबंध बनाना, जिसके चलते उनसे कई बार काम भी छीन लिया गया। इसके अलावा फातिमा ने यह भी बताया कि जब वह सिर्फ 3 साल की थीं तो उनके साथ छेड़छाड़ की गई थी। यौन शोषण एक कलंक है। यही वजह है कि महिलाएं इन बातों को खुलकर नहीं कह पाती। लेकिन मुझे उम्मीद है कि आज दुनिया बदल गई है। लोग पहले से ज्यादा जागरूक हैं। पहले कहा जाता था कि इन बातों को नहीं रखना है क्योंकि लोग इन बातों को अलग तरह से सोचेंगे। Fatima Sana Shaikh ने अपना Bollywood डेब्यू फिल्म दंगल से किया था। इस फिल्म में लीड रोल में आमिर खान थे। इस फिल्म के बाद वह आमिर खान के साथ फिल्म ठग्स ऑफ हिंदुस्तान में नजर आई, जिस फिल्म में कैटरीना कैफ और अमिताभ बच्चन अहम भूमिकाओं में थे। हालांकि यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह फ्लॉप रही, लेकिन उसके बावजूद और भी कई फिल्मों में फातिमा ने काम किया, जैसे फिल्म लूडो, सूरज पे मंगल भारी फिल्मों में नजर आई। वैसे ये सिर्फ Bollywood की या एक फातिमा की बात नहीं है, ये हमारे समाज का एक घिनौना सच है। समाज में हमने महिलाओं को वस्तु से अधिक कुछ नहीं समझा, फिर वो चाहे Bollywood हो या फिर हमारा समाज। पहले लोग नहीं बोल पाते थे, लेकिन अब इन विषयों पर लोग मुखर होकर अपनी बात रखते हैं। इसका सबसे बड़ा उदाहरण है Metoo मूवमेंट। इस मूवमेंट में एक्टर से लेकर डायरेक्टर तक सभी इस हमाम में नंगे दिखे। अभी के लिए सिर्फ इतना ही। इन विषयों पर आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताएं। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक आप देखते रहिए Bollywood Calendar.